Hello everyone, welcome back to another video. तो यार आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है डेवलपमेंट को कोर्स को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं और आज की इस वीडियो के अंदर हम शॉर्ट सा छोटा सा कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं। तो इसको हम देने वाले हैं अपना प्रोजेक्ट नंबर टू, या फिर आप देख सकते हो थर्ड नंबर का जो फोल्डर है, बट इसको सीखने के लिए आपको एक, एक और जो सेकंड नंबर का फोल्डर है उसको पढ़ना पड़ेगा। तो फिलहाल आप वो सब छोड़ो, आप सिर्फ सी एस एस इस वीडियो में थोड़ा सा सीखते हैं, basic css जो है। Then उसके बाद हम थोड़ा सा html और एडवांस इसके अंदर कंप्लीट करेंगे, साथ में थोड़ी बहुत डिज़ाइनिंग का पार्ट जो है उसको सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो ध्यान से देखिएगा वीडियो को। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आ जाता हूँ अपने थर्ड नंबर के फोल्डर के अंदर। इसके अंदर अपन फाइनल आप देख सकते हो अपना वेब पेज कुछ इस तरीके से दिखना चाहिए। तो कुछ नहीं, बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। पहले में कोई डिज़ाइनिंग नहीं है, button जो आप देख रहे हो उसमें कोई डिज़ाइनिंग नहीं है। दूसरे वाले में थोड़ा सा डिज़ाइनिंग है, तीसरे वाले में हवर इफेक्ट भी है साथ में डिज़ाइनिंग के, ठीक है। तो ये अपने को फाइनल अपने को आउटपुट चाहिए। तो अपन कुछ नहीं, थोड़ा सा बेसिक html का जो है उसको और आगे एडवांस करेंगे, साथ में अपन थोड़ा सा सी एस एस देखने वाले हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ अपना नया प्रोजेक्ट, ठीक है। तो मैं यहीं से ओपन कर लेता हूँ अपना वी एस कोड एडिटर। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ open with V S code. जैसे ही ओपन हो रहा है, साइड में अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपने को यहाँ पे एक html का पेज बना लेना है या फिर इंडेक्स डॉट एक html file बना लेनी है, ठीक है। और यहाँ पे जो साइड में आप ब्राउज़र देख रहे हो वो अपना फाइनल प्रोडक्ट है, तो अपने को फाइनली इस तरीके से बनाना है। तो फिलहाल अब अपना जो index dot H T M L file है उसके अंदर अपन कोड को लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इस फाइल को कर लेता हूँ सेव। जैसे ही मैं सेव किया, फिर मेरे पास जो एम्बेड वाला जो कंटेंट है वो ऑलरेडी आ चुका है। अब मैं यहाँ पे टाइटल आप देख सकते हो, तो टाइटल को चेंज कर सकते हैं। तो true engineer project number three कर लेते हैं, जो करना हो वैसा लिख लो, ठीक है। प्रोजेक्ट नंबर थ्री इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी यहाँ पे प्रोजेक्ट नंबर टू जो है वो इंपॉर्टेंट है, तो वो आप थोड़ा देर बाद देखना, उसमें थोड़ी सी एडवांस सी एस एस का यूज़ है। तो basic css आज आप इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे, इसके लिए प्रोजेक्ट नंबर थ्री को हम पहले ला रहे हैं, ठीक है। बाकी आप प्रोजेक्ट नंबर टू आराम से बना सकते हो इसके बाद। तो हम कुछ नहीं, हमें यहाँ पे फॉर्म फॉर्म टैग यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि हम यहाँ पे एक इंडेक्स जो यहाँ पे देख रहे हो ना, पैराग्राफ का यूज़ करेंगे, साथ में एक button भी है तो उसका भी यूज़ करेंगे। तो पैराग्राफ में हमें कुछ नहीं, कंटेंट लिखना है। तो पहले लिखेंगे हम कि नो स्टाइल, तो हम पहली चीज़ वो लिख लेते हैं पैराग्राफ के अंदर, ठीक है। तो दूसरा जो पैराग्राफ बनाएंगे हम वो true Engineer जो हमारा चैनल है यूट्यूब का, उसके नाम से बना लेते हैं। बस सिंपल से आपको बता रहे हैं कि button जो है उसको कैसे डिज़ाइन करना है, ठीक है। मेन कॉन्सेप्ट अपना button वाला है, तो उसको सिर्फ कुछ नहीं कॉपी पेस्ट कर देंगे तीन बार, क्योंकि अपने को सेम कंटेंट चाहिए तीन जगह पे। अब जो मेरा पैराग्राफ है उसमें एक जगह पे स्टाइल लिख देंगे, दूसरी जगह पे अपन लिख देंगे हवर, ठीक है। तो कुछ नहीं, सिंपल है। ये सारा काम तो आपको पहले से आता ही होगा, ये अगर आप लोगों ने मेरा पहला प्रोजेक्ट देख लिया है तो। अब कुछ नहीं है, तीन सिंपल आप देख सकते हो काम हो चुके हैं पैराग्राफ वाले। अब हमें button का भी यूज़ चाहिए, तो अब अपन button के लिए क्या यूज़ करेंगे, इनपुट, इनपुट टाइप टेक्स्ट की जगह कर देंगे सबमिट। तो सबमिट हम जैसे करेंगे तो वहाँ पे हमें एक सबमिट button मिल जाएगा। तो सबमिट नीचे हमें वैल्यू में डाल देंगे अपन क्या, क्लिक में।
ठीक है, क्योंकि अपने को क्लिक में लिखा होना चाहिए button में। अगर अपन सीधा इनपुट टाइप सबमिट कर देते तो button में सबमिट लिखा आता, तो ये दोनों में डिफरेंस है। तीन जगह पे इसको कॉपी कर देंगे, तो पहला तो ऑलरेडी अपन लिख ही चुके हैं, आगे सेकंड जगह पे भी कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पे भी इसको पेस्ट कर देते हैं। तो मेरे ख्याल से ये तीन जगह पे आपको आसानी तरीके से शो हो जाएगा। तो आप राइट साइड में देख सकते हो जो अपन ने अभी क्रिएट किया है। अब अपने को सी एस एस लिंक करनी है, तो यहाँ पे एक हेड के अंदर हम यूज़ करते हैं लिंक, ठीक है। तो एच रेफ में हमें कुछ नहीं, style dot C S S लिखना पड़ता है, और इसको अगर क्रिएट करना है तो अपन को क्या करना पड़ता है यहाँ पे, मतलब क्रिएट फाइल बनाने के लिए कंट्रोल और क्लिक का यूज़ करना पड़ता है, तो अपनी style dot C S S create हो जाती है, ठीक है। काफ़ी सिंपल है, आप लोग को समझ में आ जाएगा धीमे धीमे। तो अपन जो style dot C S S को लिंक करवाते हैं वो पूरा हेड के अंदर होता है, ठीक है। टाइटल के ऊपर भी हो सकता है, नीचे भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, बट हेड के अंदर होना चाहिए। फिर अपन सिलेक्ट कर रहे हैं फॉर्म को, फॉर्म के अंदर अपन ने सारी चीज़ें लिखी हैं, तो मार्जिन they देते हैं इसको थोड़ी सी, तो टेन पिक्सल के आसपास मार्जिन दे देते हैं, क्योंकि लगभग दोनों का गैप जो है फाइनल और अपना अभी जो आप बना रहे हैं प्रोजेक्ट का लगभग इक्वल होना चाहिए। थोड़ा सा मार्जिन दे रखी है ना, लेफ्ट हैंड साइड से आपको दिख रही होगी। तो मैं यहाँ पे अब इनपुट टाइप वाले में क्लास सेकंड डाल देता हूँ और थर्ड वाले में क्लास थर्ड डाल देता हूँ, क्योंकि अपने को अब इनमें डिज़ाइन करनी है, ठीक है। तो पहले वाले में तो मैंने सेकंड डाल दिया, तीसरे वाले में अपन थर्ड डाल देते हैं। पहले वाले में कुछ नहीं डाला है, दूसरे वाले में डाला है, ठीक है, क्योंकि पहले वाले में कुछ चेंजेस नहीं करने, इसीलिए सेकंड और थर्ड से आपको क्लियर होगा। अब क्लास को सिलेक्ट करने के लिए हमें डॉट का यूज़ करना पड़ता है और क्लास का नाम। अब मुझे कुछ नहीं, कलर चेंज करना है लाइट से, तो मैंने लिख दिया कलर और उसके बाद जो भी कलर देना है मैंने वाइट दे दिया। और फिर बैकग्राउंड कलर देना है तो अपन बैकग्राउंड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ अपन बैकग्राउंड का भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों का काम सेम है। तो बैकग्राउंड कलर का यूज़ लेता हूँ मैं यहाँ पे, तो ब्लैक आप देख सकते हो बैकग्राउंड कलर आ गया, ठीक है। अपने को button देखो उस तरीके से चाहिए, तो अपन यहाँ पे थोड़ा और फीचर्स या फिर थोड़े और एट्रीब्यूट्स यूज़ करेंगे, जैसे पैडिंग हो गया, पैडिंग टेन पिक्सल की दे देते हैं, ठीक है। थोड़ा थोड़ा अपन button को उस शेप में लेके आ रहे हैं। फिर उसके साथ अपने को पैडिंग के बाद टेक्स्ट डेकोरेशन करनी पड़ेगी, फिर टेक्स्ट सेंटर अलाइन करना पड़ेगा, टेक्स्ट अलाइन को सेंटर करना पड़ेगा, ठीक है। टेक्स्ट डेकोरेशन को क्या करना पड़ेगा, अपर केस, क्योंकि सारे जो लेटर्स हैं फाइनल प्रोडक्ट में ऊपर साइड के हैं, ठीक है, सारे कैपिटल लेटर्स हैं, तो अपर केस में इसको शो कर देंगे, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ है। अपने को थोड़ा इसको कर्वी टाइप का भी करना है, ठीक है। तो सारी चारी चीज़ें अपन यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो अब हम यूज़ करते हैं बॉर्डर रेडियस। बॉर्डर रेडियस से क्या हो जाएगा, गोल बन जाएगा। तो थर्टी पिक्सल मेरे ख्याल से सही बैठ रहा है, ठीक। तो लगभग ये काम अपना हो गया, बट इसमें एक मार्जिन का भी यूज़ हो रहा है, तो टेन पिक्सल के आसपास की मार्जिन देख लो। अब ये परफेक्ट दिख रहा है अपने फाइनल वाले button से, ठीक है। देखो ये फाइनल का है और ये अपन ने अभी क्रिएट किया है। अब ये जो सेम डेटा जो है, जो सेकंड क्लास का है, उसको सेम थर्ड क्लास में भी कॉपी कर देंगे। तो सेम डेटा को कॉपी करते हैं और पेस्ट कर देते हैं। सेकंड क्लास की जगह पे यूज़ कर लेंगे थर्ड क्लास, ठीक है। तो अपना ये सेम button जो है थर्ड क्लास में भी अपने को दिख गया। बट अब थर्ड क्लास में अपने को एक और इफेक्ट चाहिए जिसको बोलते हैं हवर इफेक्ट। तो हवर इफेक्ट देखो फाइनल प्रोडक्ट में आपको दिख रहा होगा ब्लू कलर का, बट अभी जो अपन ने क्रिएट किया है उसमें कोई भी हवर इफेक्ट नहीं है। तो अपने को अब हवर इफेक्ट चाहिए। तो हवर इफेक्ट कैसे निकालेंगे, तो जो भी अपनी क्लास का नाम है फिर कॉलन देंगे, फिर इसमें लिख देंगे हवर, ठीक है। हवर इफेक्ट मतलब जैसे ही आप माउस उस पॉइंटर की तरफ ले जाओगे तो वहाँ पे कलर चेंज हो जाएगा या फिर हवर इफेक्ट आ जाएगा। तो कलर मैं यहाँ पे एक कोड है तो वो कोड यहाँ पे लिख देता हूँ। ये सेम कोड आप अपने यूज़ कर सकते हो, काफ़ी सिंपल प्रोजेक्ट है। बस आपको बस इसमें थोड़ा सा कलर सिखाना स्टार्ट कर दिया, मतलब सी एस एस का इंट्रोडक्शन कर दिया। और अगर आपको बैकग्राउंड कलर चाहिए तो आप बैकग्राउंड कलर भी यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ आप देखो यहाँ पे हवर इफेक्ट आ गया है, ठीक है। देख लो फाइनल प्रोडक्ट में भी हवर इफेक्ट था, बट फाइनल प्रोडक्ट में आपको बैकग्राउंड दिख रहा होगा और यहाँ पे बैकग्राउंड नहीं है, सिर्फ हवर इफेक्ट क्लिक मी में है, ठीक है। तो अब हम बैकग्राउंड कलर दे देते हैं। तो चाहो आप बैकग्राउंड यूज़ कर लो, चाहो या फिर बैकग्राउंड कलर यूज़ कर लो। तो मैं यहाँ पे फिलहाल बैकग्राउंड कलर का यूज़ कर लेता हूँ। ये भी मेरे पास एक कलर कोड है, तो उसको चुपचाप आप यही कॉपी करके लिख सकते हो। तो अब देखो आप प्रॉपर पूरा बैकग्राउंड भी इसका हवर इफेक्ट दे रहा है, साथ में कलर भी, जैसा अपना फाइनल प्रोडक्ट था। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को ये जो सिंपल सा एक वेब पेज जो बनाया है हमने, जिसके अंदर बटन्स का यूज़ किया, वो पूरा वेब पेज आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा। तो ये काफ़ी अच्छी वीडियो है और सिंपल वीडियो है। अभी आपको बस इतना सा हम पढ़ा इसीलिए रहे हैं क्योंकि आगे चल के जो हमारा सेकंड नंबर का प्रोजेक्ट है, वैसे हमने थर्ड नंबर के प्रोजेक्ट में इसको डाला है, बट जो अभी सेकंड नंबर का जो फोल्डर होने वाला है उसका जो प्रोजेक्ट है, मतलब इसके बाद वो वीडियो आने वाली है, उस वीडियो में हम आपको लॉगिन का पेज बनाएंगे। इतना टफ पेज नहीं बनाएंगे, अच्छा पेज बनाएंगे, उसमें अट्रैक्टिव पेज बनाएंगे, साथ में आपको उसमें कंप्लीट सी एस एस जो दिखने वाली है ना वो बहुत मस्त दिखने वाली है, ठीक है। तो इसीलिए ये वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो की थोड़ी बहुत आप प्रैक्टिस करना, जिसको थोड़ा सा भी नहीं आता है, और जिसको आता है तो यार वो तो उसके लिए काफ़ी सिंपल होगा। तो जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट होने वाला है हमारा वो बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, तो नेक्स्ट प्रोजेक्ट का वेट करना। तब तक के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यहाँ पे जो मैंने सबमिट button का यूज़ किया ना, उसकी जगह पे जो नेक्स्ट वीडियो होने वाली है उसकी जगह पे हम नेक्स्ट चीज़ें और यूज़ करेंगे। तो आप लोग जो इनपुट टाइप टेक्स्ट है उसकी जगह पे सबमिट की जगह पे कुछ और यूज़ करके देखना, या फिर थोड़ा गूगल में कंटेंट देखना, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अदरवाइज़ हम लोग बैठे हुए हैं आपके लिए। तो नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही मस्त जो है आपको वेब पेज क्रिएट करवाएंगे।